Hello students, welcome back to our English class. Class 9th का Beehive बुक से हम चैप्टर डिस्कस कर रहे थे the bond of love. Okay, इस चैप्टर के कुछ की पॉइंट्स जो अभी तक हमने पढ़े हैं वो मैंने आप लोगों के कन्वीनियंस के लिए बोर्ड पर लिख कर रखे हैं। इनको एक बार फटाफट से हम देखते हैं ताकि हम हमारी स्टोरी से रिकनेक्ट हो सकें और फिर कहानी पर आगे बढ़ते हैं। So, the bond of love is a story of emotional bonding between a woman, that is author's wife, and a bear. ठीक है, ये जो हमारा चैप्टर है, ये चैप्टर किसके बारे में है? It is about a emotional bonding, एक इमोशनल बॉन्डिंग के बारे में है between a woman and a bear, एक भालू और एक फीमेल के बीच की इमोशनल बॉन्डिंग के बारे में। The author once found an orphan sloth bear and presented it to his wife. तो हमने याद करिए लास्ट क्लास में पढ़ा था कि ऑथर को एक, अ, ऑर्फन स्लॉथ बेयर मिलता है, स्लॉथ बेयर का एक बच्चा मिलता है जो अनाथ हो गया था, ठीक है, और ऑथर क्या करते हैं, उस, अ, बेयर कब को लाकर अपनी वाइफ को गिफ्ट कर देते हैं। अच्छा, अब ये, अ, जो बेयर कब था ये ऑर्फन कैसे हुआ, ये अगर आपको नहीं पता है तो आप इस वीडियो को यहीं पर रोक दें और इससे पहले वाला वीडियो एक बार दोबारा देखें। चलिए, the author's wife christened it Bruno. अब ऑथर की जो वाइफ थी उन्होंने, अ, उस बेयर कब को क्या नाम दिया? उन्होंने उसे नाम दिया Bruno. She loved him deeply, और वो ब्रूनो को बहुत ज्यादा प्यार करती थी। She put a coloured ribbon around his neck. उन्होंने ब्रूनो के गले के चारों तरफ एक कलर्ड रिबन बांधा। She cooked a variety of dishes for him. उसको अलग-अलग तरह का खाना बनाकर खिलाती थी। He also performed many playful tricks which give pleasure to her. और ब्रूनो भी क्या करता था, ऑथर की वाइफ के लिए अलग-अलग ट्रिक्स परफॉर्म करता था जो, अ, ऑथर की वाइफ को खुश कर देती थी। ठीक है, they enjoyed each other's company. Author और, अ, सॉरी, ऑथर की जो वाइफ थी और ब्रूनो जो थे वो एक दूसरे की कंपनी को बहुत ज़्यादा इंजॉय करते थे, उन्हें बहुत मज़ा आता था एक दूसरे के साथ। When the bear grew big, अब जब ब्रूनो बड़ा हो गया, he was dangerous for the children in the house. तो उसको मैक्सिमम टाइम बांध कर रखा जाने लगा। क्यों बांध कर रखा जाने लगा? क्योंकि जो, टेनेंट्स के चिल्ड्रन थे, किराएदारों के बच्चे थे, वो ब्रूनो से डरते थे, ठीक है। किराएदारों को डर था कि कहीं ब्रूनो उन पर अटैक ना कर दे, ठीक है। तो इस पॉइंट पर हमने हमारी स्टोरी को कल लीव किया था, इसी पॉइंट से स्टोरी को हम आगे कंटिन्यू करेंगे। अपनी बुक ओपन करें और मेरे साथ रीड करें। Page number 116, paragraph number 13. Then my son and I advised my wife and friends advised her too to give Baba to zoo at Mysore. अब जब ब्रूनो को मैक्सिमम टाइम घर में बांधा जाने लगा, बांध कर रखा जाने लगा, तो ऑथर का जो बेटा था उसने, ऑथर ने, ऑथर के कुछ फ्रेंड्स थे उन्होंने भी, सबने मिलकर ऑथर की वाइफ को सजेस्ट किया कि बेहतर यही होगा कि ब्रूनो को क्या किया जाए, आ, किसी जू में दे दिया जाए। कौन से जू में? At Mysore. He was getting too big to be kept at home. Bruno जो था वो उस साइज में बहुत बड़ा होता जा रहा था और उसको घर पर रखना पॉसिबल नहीं था। After some weeks of such advice she at last consented. और कई सप्ताह तक ये लोग उन ऑथर की वाइफ को ऐसे ही बोलते रहे एंड फाइनली ऑथर की वाइफ इस बात के लिए तैयार हो गई। Hastily and before she could change her mind a letter was written to the curator of the zoo. ठीक है, इमीडिएटली uh, इससे पहले कि ऑथर की वाइफ अपने थॉट को चेंज करती, अपना माइंड चेंज करती, जू के क्यूरेटर को एक लेटर लिखा गया। क्यूरेटर कौन होता है? uh, यहाँ पर क्यूरेटर का मतलब है the person in charge of the zoo, zoo का जो इंचार्ज है वो। उन्हें एक लेटर लिखा गया। क्या कहा गया उस लेटर में? Did he want a tame bear for his collection? उनसे पूछा गया कि क्या आपको एक स्लॉथ बेयर चाहिए अपने जू के लिए? ही रिप्लाइड यस। उन्होंने जवाब दिया yes. The zoo sent a cage from Mysore in a lorry a distance of 87 miles and Baba was packed off. Zoo ने क्या किया, एक लॉरी में <clears throat> एक पिंजरा भेजा, एक केज भेजा, ठीक है, जो <clears throat> 87 माइल्स दूर था, ठीक है, ऑथर के घर से, ठीक है, वहाँ पर एक पिंजरा आया ऑथर के घर पे और ब्रूनो को उस केज में पैक करके मैसूर जू में भेज दिया गया। We all missed him greatly. सब लोग ब्रूनो को घर में मिस करते थे, but in a sense we were relieved. लेकिन कहीं ना कहीं इनके मन में एक सेटिस्फैक्शन था कि चलो ब्रूनो जहां भी है अच्छी जगह है। My wife was inconsolable. Author की वाइफ बहुत ज़्यादा दुखी थी, उनको uh, मतलब चुप ही नहीं करवाया जा पा रहा था, इतना दुखी थी वो, उनको मनाया ही नहीं जा पा रहा था। She wept and fretted, वो हमेशा रोती रहती थी, दुख मनाती रहती थी। For the first few days she would not eat a thing. शुरुआत के कुछ दिन उन्होंने कुछ भी नहीं खाया।
Then she wrote a number of letters to the curator फिर उन्होंने क्यूरेटर को कई सारे लेटर्स लिखे। How was Baba back came the reply उन्होंने हर लेटर में सिर्फ़ एक ही बात पूछी, ब्रूनो कैसा है? और जू से क्या जवाब आता था? वेल बट फ्रेटिंग ठीक है बट थोड़ा उदास है। ही रिफ्यूजेस फ़ूड टू वो भी खाना नहीं खा रहा है। After that friends visiting Mysore were begged to make a point of going to the zoo and seeing how Baba was getting along. अब उस दिन के बाद से ऑथर की वाइफ ने क्या कर लिया? ये एक रूल बना लिया कि जो भी उनका फ्रेंड मैसूर जा रहा होता था, ये उससे कहते थे कि भाई मैसूर में अपना काम ख़त्म करके प्लीज़ एक बार जू में जाइएगा और चेक करिएगा कि ब्रूनो कैसा है। They reported that he was well but looked very thin and sad तो वो फ्रेंड्स लोग भी आकर बताते थे कि ब्रूनो ठीक है बट बहुत दुखी लग रहा था और बहुत पतला हो गया है। All the keepers at the zoo said he was fretting ठीक है जू में जितने भी आ, लोग थे जो काम करते थे उन सबका यही कहना था कि ब्रूनो जो है वो उदास है दुखी है किसी बात से। एक्सक्यूज मी अब आगे क्या हुआ? For three months I at the zoo sorry for three months I manage to restrain my wife from visiting Mysore अगले तीन महीने तक ऑथर ने जैसे तैसे अपनी वाइफ को मैसूर से दूर रखा, उन्हें मैसूर जाने नहीं दिया। Then she said one day लेकिन फाइनली ऑथर की वाइफ ने उनसे कहा I must see Baba मुझे ब्रूनो को देखना है। Either you take me by car या तो तुम मुझे कार से लेकर चलो, और I will go myself by bus और ट्रेन या फिर मैं खुद बस या ट्रेन से मैसूर जा रही हूँ। So I took her by car तो अब ऑथर के पास कोई ऑप्शन नहीं था तो ऑथर अपनी कार से उन्हें मैसूर लेकर गए। फ्रेंड्स हैड कंजंक्चर्ड कंजंक्चर्ड मतलब फॉर्म एन ओपिनियन गेस्ट ठीक है? इनके जो फ्रेंड्स थे उन्होंने गेस किया, उन्होंने अंदाज़ा लगाया कि भाई इतना टाइम हो गया है, तीन महीने हो गए हैं तो अब ब्रूनो ऑथर की वाइफ को पहचान नहीं पाएगा, भूल गया होगा वो उन्हें। So friends had conjectured that the bear would not recognise her I had thought so too author ने भी यही सोचा था कि अब इतना टाइम हो गया है, अब ब्रूनो नहीं पहचान पाएगा। But while she was yet some yards from his cage Baba saw her and recognise her लेकिन जू में ऑथर की वाइफ अभी तक ब्रूनो के पिंजरे के पास पहुँची भी नहीं थी, उससे काफ़ी दूर थी, लेकिन तभी, तब से ही ब्रूनो ने उनको देख लिया और पहचान लिया।
He howled with happiness, वो खुशी से चिल्लाने लगा। She ran up to him, author की वाइफ भागकर उसके पास गई। Patted him through the bars, bars के अंदर से उसके सिर पर हाथ फेरा। And he stood on his head in delight, ठीक है, और ब्रूनो भी uh, बड़े, बड़ा खुश हुआ। For the next three hours she would not leave that cage. अगले तीन घंटे तक ऑथर की वाइफ उसी केज के पास बैठी रही। She gave him tea, उन्होंने ब्रूनो को चाय दी पीने के लिए, लेमनेड दिया, केक दिया खाने के लिए, आइसक्रीम दी, और भी पता नहीं क्या क्या उन्होंने खाने को दिया। Then closing time came and we had to leave. तब तक जू के बंद होने का समय हो गया और इनको वहां से जाना था। My wife cried bitterly, author की वाइफ जोर से रोने लगी। बाबा क्राइड बिटरली, ब्रूनो भी जोर से रोने लगा। Even the hardened curator and the keepers felt depressed. Even की <coughs> जो क्यूरेटर थे जू के, जो बहुत सख्त थे, ठीक है, और जो वर्कर्स थे जू के, वो भी डिप्रेस्ड फील कर रहे थे, वो भी दुखी हो रहे थे ये सीन देखकर। एज फॉर मी, जहां तक ऑथर की बात थी, I had reconciled myself to what I knew was going to happen next. उसने आपका, अपने आप को इस चीज़ के लिए तैयार कर लिया जो अब आगे होने वाला था। वो समझ गया कि अब आगे क्या होने वाला है और ऑथर ने अपने आप को उसके लिए तैयार कर लिया। क्या होने वाला था आगे देखिए। Oh please sir, she asked the curator. Author की वाइफ ने क्यूरेटर से कहा, oh please sir, may I have my Baba back? क्या मैं इसे वापस ले जा सकती हूँ? हेजिटेंटली ही आंसर्ड. अब जो क्यूरेटर थे उन्होंने थोड़ा हेजिटेट करते हुए कहा, madam, he belongs to the zoo and is government property now. कि मैम देखिए, ये जू को बिलोंग करता है और अब ये गवर्नमेंट की प्रॉपर्टी बन चुका है। I can not give away government property, मैं गवर्नमेंट प्रॉपर्टी आपको ऐसे नहीं दे सकता। But if my boss the superintendent at Bangalore agrees, certainly you may have him back. लेकिन अगर मेरे बॉस जो बैंगलोर में सुपरिटेंडेंट हैं वो हाँ बोल देते हैं तो मुझे कोई दिक्कत नहीं है, आप फिर इसे ले जा सकते हैं। There followed the return journey to Bangalore and visit to the superintendent's bungalow. अब क्या हुआ, ये लोग वापस <coughs> एक्सक्यूज मी, ये लोग वापस से बैंगलोर आए और सुपरिटेंडेंट के बंगलो पे गए। अ टीयरफुल प्लीडिंग, ऑथर की वाइफ ने उनके पास जाकर भी बहुत रोते हुए कहा, Baba and I are both fretting for each other. बाबा और मैं, हम दोनों एक दूसरे के लिए बहुत दुखी हैं। Will you please give him back to me? क्या आप प्लीज मुझे उसे वापस ले जाने की परमिशन देंगे? He was a kind hearted man and consented. अब जो सुपरिटेंडेंट थे वो बड़े काइंड हार्टेड थे, उन्होंने इस चीज के लिए हाँ बोल दिया।
Not only that but he wrote to the curator telling him to lend us a cage for transporting the bear to Bangalore. और इतना ही नहीं, उन्होंने लेटर में ये भी लिखा कि जो क्यूरेटर है मैसूर जू के, <clears throat> वो ऑथर और ऑथर की वाइफ को एक केज दें, केज प्रोवाइड करें जिसमें ऑथर और ऑथर की वाइफ ब्रूनो को वापस अपने घर ले जा सकें। Back we went to Mysore again, ये लोग वापस से फिर मैसूर गए। Armed with the superintendent's letter, इस बार इनके पास सुपरिटेंडेंट का लेटर था। Baba was driven into a small cage, Baba को एक छोटे से पिंजरे में रखा गया। And hoisted on the top of the car, car के ऊपर बाँध दिया गया। The cage was tied securely, cage को कार से अच्छे से बांधा गया। And a slow and careful return journey to Bangalore was accomplished. और ये स्लोली और केयरफुली वापस कहाँ आ गए? बैंगलोर आ गए, अपने घर आ गए। Once home, a squad of coolies were engaged for special work in our compound. अब घर आकर एक पूरी की पूरी कूलीज जो होते हैं, कूली होते हैं रेलवे स्टेशन पर आपने देखा होगा ना, सामान उठाते हैं, उनकी एक पूरी फौज को एक स्पेशल काम करने के लिए लगाया गया। क्या काम करने के लिए लगाया गया? An island was made for Baba. Baba के लिए एक आइलैंड बनाया गया। It was 20 feet long and 15 feet wide. ठीक है, वो आइलैंड कितना बड़ा था? आ, यहाँ हम बनाते हैं इसे, सपोज इस तरीके का एक आइलैंड बनाया गया, ठीक है, ये सब बाकी की जगह थी। इधर ऑथर का घर था और यहाँ पर एक आइलैंड बनाया गया, ठीक है, ये आइलैंड है, ये बीच में क्या है, एम्प्टी स्पेस है, खाली जगह है, ठीक है। तो ये आइलैंड जो था, ये आइलैंड कितना बड़ा था? It was 20 feet long, length कितनी थी? 20 फीट, और विड्थ कितनी थी? 15 फीट, ठीक है। 20 फीट और 15 फीट लेंथ और विड्थ थी उस आइलैंड की, ठीक है। तो देखें, it was 20 feet long and 15 feet wide and was surrounded by a dry pit और मोट 6 फीट वाइड एंड 7 फीट डीप, ठीक है। और यहाँ पर क्या था, ये पूरा क्या था, ये जो आइलैंड था, it was surrounded by a dry pit, एक गहरा गड्ढा था। और ये गड्ढा कितना था, ये गड्ढा जो था इट वॉज सिक्स फीट वाइड, छः फीट चौड़ा था, ठीक है, और fifteen feet, sorry, seven feet deep, सात फीट गहरा, ताकि इस आइलैंड पर से ब्रूनो जो है वो बाहर ना आ सके, ठीक है। अब आगे देखें आगे क्या हुआ। Straw was placed inside to keep him warm and his baby, the gnarled stump, along with his gun, the piece of bamboo, both of which had been sentimentally preserved since he had been sent away to the zoo, were put back for him to play with. अब क्या हुआ? <coughs> Excuse me. Uh, उस आइलैंड पर स्ट्रॉ रखे गए, घास रखी गई ताकि ब्रूनो उसमें सो सके, उसको गर्मी मिल सके। ब्रूनो का जो बेबी था वो लकड़ी का टुकड़ा था, ठीक है, और उसकी जो गन थी यानी बैम्बू स्टिक जो थी, जिसको ऑथर की वाइफ ने संभाल कर रखा था अपने पास, ठीक है, ब्रूनो की याद के तौर पे, उन दोनों चीज़ों को भी ब्रूनो के आइलैंड पर रखा गया ताकि ब्रूनो उनसे खेल सके। In a few days the coolies hoisted the cage uh, hoisted the cage on the island, onto the island and Baba was released. कुछ ही दिनों में कूलीज ने उस केज को, उस पिंजरे को आइलैंड पर रखा और बाबा को उस आइलैंड पर खुला छोड़ दिया गया। He was delighted, Bruno बहुत खुश खुश था। Standing on his hind legs he pointed his gun and cradled his baby. ठीक है, अपने uh, पैरों पे खड़ा होकर वो क्या करने लगा, कभी अपनी गन पॉइंट करता था, ठीक है, आ, कभी अपने बेबी से खेलता था। My wife spent hours sitting on the chair there while he sat on her lap. ठीक है, ऑथर की जो वाइफ थी वो कई घंटे उस आइलैंड पर बिताती थी, ठीक है, एक चेयर पर बैठकर, और ब्रूनो इनकी गोदी में बैठा रहता था। He was 15 months old and pretty heavy too. Bruno 15 महीने का हो चुका था और काफी भारी भी था। The way my wife reaches the island and leaves it is interesting. अब जिस तरीके से ऑथर की वाइफ इस आइलैंड तक जाती थी और इस आइलैंड से वापस आती थी वो भी बड़ा इंटरेस्टिंग था, ठीक है। कैसे आती जाती थी वो? I have tied a rope to the overhanging branch of a mango tree with a loop at its end. ठीक है, आ, वो जो ड्राई पिट था तो एक आम का पेड़ था जिसकी जो ब्रांच थी वो कहाँ तक जाती थी, अ, उस आइलैंड तक जाती थी। तो ऑथर ने क्या किया, उस पर एक रस्सी बांधी और उस रस्सी के नीचे क्या था, एंड पर क्या था, एक लूप था। Putting one foot in the loop, तो ऑथर की वाइफ क्या करती थी, उस रस्सी में अपना एक पैर रखती थी उस लूप में। She kicks off the, uh, with the other, और दूसरे पैर से धक्का मारकर, वो जैसे टार्जन नहीं लटकता था, आपने देखा हो मूवीज में टार्जन जो है वो बेलों से लटक के इधर से उधर जाता था, उस तरीके से स्विंग करते हुए ऑथर की वाइफ कहाँ पर जाती थी, <coughs> आइलैंड तक जाती थी। Putting one foot in the loop, she kicks off with the other to bridge the 6 foot gap that constitute the width of the surrounding pit. The return journey is made the same way, और उसी तरीके से वापस आती थी। But who can say now that a sloth bear has no sense of affection? लेकिन इस पूरे इंसिडेंट से एक बात क्लियर हो गई थी और वो ये थी कि अब कोई ये नहीं कह सकता था कि एक स्लॉथ बेयर में अफेक्शन नहीं होता, मेमोरी नहीं होती और अपनी कोई इंडिविजुअल कैरेक्टरिस्टिक या अपनी कोई इंडिविजुअल पहचान नहीं होती। Animals too are capable of love and affection. ठीक है, हम सोचते हैं कि भाई जंगली जानवर हैं, इनको लव और अफेक्शन का मतलब क्या ही समझ में आता होगा, बट इन रियलिटी ऐसा नहीं है। इवन कि एक बार के लिए इंसान जो है वो इंसानियत भूल सकते हैं, बट जानवर जो हैं वो कभी भी इंसानियत नहीं भूलते। ऐसे कई सारे एग्जाम्पल हैं, कितने ही किस्से हैं, कितनी ही कहानियाँ हैं जो इस बात को बार-बार प्रूव करते हैं that yes, animal and human beings can be friends, वो दोस्त बन सकते हैं। ठीक है, अ, अगर आप चाहें तो मैं एक बार बोर्ड से साइड में हट रहा हूँ, आप इसको नोट कर लीजिए आपके, अ, रिकॉ-, अ, रिविजन के लिए। चलिए अब आगे देखते हैं। इस चैप्टर में कुछ क्वेश्चंस हमें गिवन हैं, उन क्वेश्चंस को हम देख लेते हैं। सबसे पहले, I got him for her by accident. ठीक है, हु सेज दिस, कौन कहता है ये line? So who is the speaker of this lines? So author is the speaker of this line. Who did him and her refers to? अब यहाँ पर हिम और हर कौन है? तो हिम कौन है? Him is the bear cub और हर कौन है? Author's wife. Then what is the incident refer to here? यहाँ पे कौन से इंसिडेंट की बात हो रही है? So the incident referred here is, uh, This one, right? The author once found an orphan sloth bear and presented it to his wife. Next question, he stood on his head in delight. ठीक है, अब who does he refer to? कौन अपने सिर के बल खड़ा हो गया था खुशी से? So it was Bruno. Okay, कब हुआ था? जब ऑथर की वाइफ उसे मैसूर जू में मिलने गई थी तब। Okay, so why was he delighted? क्यों डिलाइटेड था वो, क्यों खुश था? क्या जवाब होगा इसका? Because he was seeing author's wife after a very long time. Next, we all missed him greatly, but in a sense we were relieved. Who does we all stand for? यहाँ पर we all किसके लिए यूज किया गया है? So we all, uh, means author's family. ठीक है, ऑथर की फैमिली के बारे में है। Then who did they miss? किसको मिस करते थे वो? ब्रूनो को। क्यों मिस करते थे? Because Bruno was sent to Mysore Zoo. And why did they nevertheless feel relieved? वो क्यों रिलीव्ड फील कर रहे थे? Why were they feeling relieved? Because, uh, Bruno was becoming a danger for the children in the house. So when he, uh, he was sent to the zoo, so that danger, uh, is, that risk is removed from the house. That is why they were relieved. Okay. Next, <clears throat> on two occasions, Bruno ate or drank something that should not be eaten or drunk. What happened to him on these accounts? दो इंसिडेंट्स ऐसे थे इस पूरे चैप्टर में जब ब्रूनो ने कुछ ऐसी चीज़ खा ली थी या पी ली थी जो उसे खानी या पीनी नहीं चाहिए थी। क्या क्या खाया था? तो first he ate barium carbonate poison. Okay, उसका रिजल्ट क्या हुआ? His body started getting paralyzed. Okay, uh, but, uh, he got antidote at time. उसे टाइम पर एंटीडोट मिल गया, that is why, uh, he recovered, right? Uh, and second, he found a gallon of old engine oil and he drank it. उसको, uh, लगभग एक गैलन ओल्ड इंजन ऑयल मिला जिसे उसने पी लिया, बट उसका इफेक्ट क्या हुआ? नथिंग, ठीक है, कुछ भी नहीं हुआ। Was Bruno a loving and playful pet? क्या ब्रूनो एक लविंग और प्लेफुल पेट था? Yes. Then why did he have to be sent away? Because <coughs> of the tenants children. Okay, tenants के चिल्ड्रन की वजह से, अ, जैसे जैसे ब्रूनो बड़ा होता जा रहा था, it was becoming dangerous to keep him at home. So that is why He has to be sent to zoo. Then how was the problem of what to do with Bruno finally solved? अब ब्रूनो के साथ क्या किया जाए, ये प्रॉब्लम कैसे सॉल्व हुई, कैसे उसको घर पर रखा गया और वो जो डेंजर था उसको भी अवॉइड किया गया। So an island was made for Bruno from which he can never get out. Okay, so in this way he was kept at home without causing any trouble to the children in the house, right? So this was our chapter. I hope आपको ये स्टोरी समझ में आई होगी, अच्छी लगी होगी, ठीक है। इस स्टोरी को एक बार दोबारा रीड ज़रूर करिएगा, इसके क्वेश्चन आंसर्स को प्रैक्टिस करिएगा, जो असाइनमेंट आपको मिलेगा उस असाइनमेंट को ऑनेस्टली सॉल्व करिएगा। फिर हम मिलेंगे अगले लेक्चर में अगली स्टोरी के साथ। Till then take care, bye everyone.